अब तक आपनी देखा, दरबार में किसी के पास भी महाराज की समस्या का हल ना होने के कारण महाराज सभी सभासदों को दरबार से निश्कासित कर देते हैं और राजगुरु तथाचारे को इस समस्या का समाधान ढूनने के लिए एक दिवसका समय देते हैं सभी सवासद और महामंत्री के आग्रह पर रखा चारे रामा की खर्चा कर रामा को दरबार चल कर महाराज की समस्या का हल निकालने के लिए मनाते हैं अब आके पंडित रामा किष्णा हèt हमने अच्छा कारे किया नहीं है ना करेंगे गरेंगे निए अशे बहुत से कारे होते हैं जब अनुश्य जेवन में प्रथा मदा संपन करता है हम भी करेंगे उंय तरल महात्मपुरन तो यह है जी प्रश्निका आपको तर मिले। साभ हो जाएगा, पंडित रामा किष्णा, साभ हो जाएगा। आप निश्चिंत रहें। आपको पता नहीं है। आज प्राताकाली हमारे गुरुजी ने भादावम का हलुआ खाया है। आपको योभी नहीं पता है। आपको पालकी और चार कावरों के साथ आने का आदेश दे, तो चलेगा। गुरुवल, यदि मैं मेरी जगे गुंडब्पे को प्रश्नों का उत्तर देने के लिए भीज़दू, तो चलेगा। यह तो बच्चा है। यह क्या उत्तर देगा, इसका कार्य नहीं है। गुरुजी जिसका जो कार्य होता है, उसे ही करना पड़ता है। यह नहीं चलेगा। गुरुजी गुरुजी यह कार्य भी संपन कर लीजे। आपकी का तो कथन है। यहीं कि आपत्ती के समेर गद्रीक में पेर पकड़ कर उसे पिता तुल्यादर देना चाहिए। पंडित रामकृष्णा जी को पालकी में बिठा कर उठाने के लिए तत्पर हो जाओ। परन्तु गुरुवर, इस कार्य के अतरिक्त जो अन्यकार्य भी हैं, वो भी आपको स्मरण है ना। क्या। पंडित रामकृष्णा, कुछ अधिक तो नहीं हो गया। एँसा क्या। आप पस्तान कीजिए। आप जो बोलेंगे... मेंच सब कुछ करेंगे। जी.. अगर पंदीत रामा क्रिष्णा को पता चल गया तो आपके राम नम सत्य हो जाएगा ए भगवान बला रामा कृष्णा बला रामा कृष्णा बला रामा कृष्णा ए भगवान पीडा से हमारा शरीर तूटा जा रहा है गुरुजी यह नया पल की पर लगाएगी कहीं गुरुजी के जीवन की नहीं आना पार लग जा हमारे गुरुजी को इतना भारी बोज उठाने की आतत नहीं है ना बुढ़े हो गए आचारे पालकी उठाए रखिये अनित्या रामा कृष्णा का मन बदल जाएगा गुरुवर पालकी उठा रहे हैं महराज की जय हो इनसे पालकी उठाने का दुष्णास किसने किया देवक वो पालकी देख रहे हैं उस पालकी में जो भी व्यक्ति बैटा है उसे उसके दुष्णास का दंड बिलना चाहिए जाहिए उसे उस पालकी से उतारिए और उसे इतना मारिए इतना मारिए कि आज के पश्च्चा तो कभी किसी पालकी में बैठने के योगे ना रहे जाहिए जो आ ग्या हो महराज ए माखाली रक्षा करना ए बंदू अभी कौन सा संकट है जो मा काली को स्मरन कर रहा है बंदू संकट वहाँ उपर वातायन पर है महराज ने गुरुवर को मेरी पालकी उठाते बे देख लिया है अब तो वो शिखा पकड़ के मारेंगे रामा तेरा हर दंड मुझसे ही क्यो प्रारम होता है चुपकर वाताला बंद कर पालकी से उतारना होगा गुरुवर गुरुवर पालकी रोके पालकी रोके अरे रुकी रुके अरे मर गया अरे मर गया अरे गुरुवर गुरुवर ग्या है बैठिये कहां बैठिये पाल्की में गुरुवर और कहां अब पाल्की मैं उठाउंगा बंडित रामा किष्णा क्यों उभास कर रहे हो हमारे साथ गुरुवर मेरा मुख देखिये कितना गंभी रूम है आप महान है महया पुरुष है महाज्यानी अंतरयामी है तो आप जैसे महा अधर पुरुष को पाल्की बàiठना चाहिए और मुझ जैसे तुछ और सामाने मनुष्य को पाल्की उठानी चाहिए अंतार पाल्की मैं उठाऊँगा तरड़ जाए अचैना कि güzel नश्य जश्य जो क इसी में है वो, जिसे महराज ने दंड देने का आदेश दिया है, मारो, रुके, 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 मत मारिए, महराज ने इसे दंड देने का आदेश दिया है, हम उनकी आज्या टाल नहीं सकते, हमें मारोगे, हमें मारोगे, जानते हो कौन है हम, गुर्देव आप, क्षमा आप सब पालकी उठाओ शमा कीजिये पंडित जी आप दर्बार से निश्कासित हैं हम आपकी आज्या का पालन नहीं कर सकते लेकिन हम तो निश्कासित नहीं है ना हम राजप्रोहित्त असाचारे आज्या दे रहे हैं धाये पालकी जी गुरुवारण बाठी जी उठाई रुकिये मैं राजदर्बार में प्रवेश नहीं करूंगा ये क्या कह रहे हो पंडित्रामा किष्णा शांत कुरुवर शांत कदापी आप भूल रहे हैं कि मेरा निश्कासन आप ही ने करवाया है अब यदी में भीतर गया तो महाराज की आग्या को प्रवान, रुकिये, हम अभी आते हैं तो दाम आउच्छा महाराज कीच्छे क्या वा गुरुवर, आप पेसा बस्तामें? वा क्या वा गुरुवर, आप अस्तव वेस्ता लगए हैं? नहीं कुछ विशेष नहीं, महाराज वो ठोड़ी पीड़ा है कमर में सत्य बताए गुरुवर, आपसे पालकी उठवाने का दुस्तास किसने किया? पालकी? किसने उठाई पालकी? हमने ने उठाई पालकी? महाराज, ये अवश्य समझने में भून हुई हम तो पालकी के अंदर बढ़े थे हमें प्रदी दुआ के पालकी गुरुवर ने उठाई थे हमारा आपसे एक निवेदन है, महाराज कहिए? निवेदन ये है, महाराज के पंडित रामा किष्णा पर दर्वार से निश्काशन का आदेश निरस्त कर दिया जाए उन्हें उनके अपराद का धंड प्रयाप्त मिल चुका है, महाराज अब उन्हें दर्वार में उपस्तित होने की अनुमती मिल जानी चाहिए, महाराज नए, हम पंडित रामा कृष्ण को भीतर आने की अनुमती नहीं देंगे महाराज, महाराज पंडित रामकृष्ण ने अनेक अउसरों पर इस राज दर्वार के समस्याओं का समाधान किया है तो एक अउसर उन्हें उपलब्द करवाना चाहिए, महाराज और आपके प्रशन का उत्तर भी वही देंगे और थात अब हमारा तात परया है महाराज कि आप तो प्रविती से द्यालो है आपने सदायव क्षमा करने की मन्शा रखी है तो पंडित रामकृष्ण को भी क्षमा करें दीजिए महाराज ठीक है गरुवर, जिद्याप इतना आग्रह कर रहे हैं इतनी अनुषरं शाकर रहे हैं तो पंडित रामकृष्ण आने की अनुमती दे देते दे महाराज कि धंसलेमिक याव हमारे प्रस्ण का उत्तर देव पाते हैं महाराज महाराज पंडित रामकृष्ण को प्रस्तोत किया जाए महराज, पंडित रामकृष्णा आपके समक्षेक विशेष धंग से उपस्तितोना चाहते हैं। उन्हें उपस्तितोने की अनुमती दीजा है, महराज। वो जैसे भी आ나 जाते हैं, उनको आने की अनुमती है। हमें बस हमारे प्रश्न का उत्र चाहिए। जी महराज पनित्रामा किषना पनित्रामा किषना हमने महराज से अमगोद करके दरबार से आपका निशकाशन निरस्थ कर बा दिया है और जलिए अंदर, और महराज के परश्ण का उत्तर दीजी अच्छा आपने कह तो दिया, Guru भर परन्तु मुझे विश्वास नहीं, मैं कैसे मानलूं कि महाराज ने मेरा निष्कासन निरस्थ कर दिया है? ए बगवान, क्या आपको हमारी बाद पर विश्वास नहीं है? अगरे जी आप पर तो आपको स्वयमी विश्वास नहीं है, किसी और को फला क्या होगा? पंडित रामकृष्णा, आप दर्बार में प्रवेश कर सकते हैं, महाराज ने आपका निष्काशन निरस्थ कर दिया है अरे वाह, धन्यवाद मंत्रीवर, बड़ी प्रसनता हुई चलिए, अब पालकी उठाइए, अब मैं दर्बार में अवश्य जाओंगा पंडित रामकृष्णा की? पंडित रामकृष्णा की? पंडित रामग्रिष्णा यह कैसा प्रपंच है प्रपंच नहीं है महाराज यह तो इन सभी का प्रेम है सम्मान दे रहे हैं मुझे आप यहां हमारे प्रश्णों का उत्तर देने आया है या हमारे साथ परिहास करने आया है हमारा अपमान करने आया है महाराज, मैं यहाँ आपके प्रश्णों का उत्तर ही दे रहा हूँ तो यह कैसा उत्तर हुआ? हम कुछ समझे नहीं, पंडित रामकृष्णा, बात को स्पष्ट कीजिए उत्तर दीजिए अमारा की कौन है इन में से वास्तविक अपरादी महाराज, अपरादी पंडित रामकृष्णा, हमारे साइयम की परिक्षा मत लीजिए आपको क्या थै कि आप क्या करें हैं? क्षमा चाता हूं महाराज, परंतु इस दर्बार में आपके सहित जितने भी सभासा दोपस्तित है सभी अपरादी हैं या यू कहूं तो कोई भी अपरादी नहीं इसे राज़ दर्बार में लाकर उच्ची थिखिया हमने, अब इसे निश्काषन नहीं, राण दंड मिलेगा अपना कफन सिद्ध कीजिये पंडित रामक्रिष्णा भाराज अपराधी मनुष्य की आवश्यक्ताएं हैं आवश्यक्ता के कारण ही मनुष्य सब करता है आवश्यक्ता के कारण ही मनुष्य एक गधे को पिता तुल्य सम्मान देता है और ये मैंने अभी सिद्ध कर दिया कैसे? नहराज, आपने अभी देखा कि आवश्यक्ता थी तो मुझे पालकी में बिठा कर मेरा गुर्णगान करते करते मुझे रासभा में लाया गया है मेरा सुआगत सत्कार किया गया, अभिवादन किया गया उसी प्रकार आपको अनुष्ठान में पुष्पों की आवश्यक्ता थी रमन्ना को पुष्प वाली सावित्री की, सावित्री को निद्रा की, सरला को बैल गाड़ी वाले चंद्रैया की, चंद्रैया को अपने पुत्र के समी प्याने की, चंद्रैया की पत्नी को अपने माय के जाने की, अताह इन सभी आवश्यक्ताओं की पूर्ती के कारण ही ये कि वजय से मैं निश्कासित होने के पश्चात भी राजदर्बार में उपस्थितुआ। महराज ये तो सर्व विदित है कि प्राचीम काल से आज तक हम आवश्यक्ताओं के कारण ही उन्नती कर पाएं। कि अभी आप कह रहे थे कि अवश्यक्ता ही अपराधी और आप कह रहे हैं कि अवश्यक्ता के कारण ही उन्नती हुई। जी गुरुवर्ण अवश्यक्ता ही अविश्कार की जननी होती है। पहले मनुष्य पैदल चला करता था, फिर उसने बैल गाड़ियों और रथों का निर्मान किया, पनों में रहता था, फिर उसने सुरक्षा और विलासिता के लिए महलों और घरों का आविश्कार किया, कितनी शीतलता है यहां, इस से मुक्ती पाने के लिए इन वस्त्रों का निर्मान किया गया, महल को उश्म रखने के लिए आग जिलाने का विचार आया, यह सब आवश्यक्ता की ही तो ऊपज है, और यही आवश्यक्ताएं, दोशी भी है, तो यदि यह आवश्यक्ताएं और यहीं आपके प्रश्नों का उत्तर है, महराज. अध्भूत, पंडित रावकृष्णा, अध्भूत. अमें अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया. वाह, पंडित रावकृष्णा, आपने बहुती सुंदर और सटीक उत्तर दिया. बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वाह, वाह, परंतु महराज, कथनी और करनी में तो अंतर होता है, आप कहना क्या चाहते हैं, गुरुवर, महराज जरी आवश्यक्ता ही सब कुछ है, तो संसार में कोई किसी का हिताश ही नहीं, बिना स्वार्थ के कोई संबंध नहीं, कट कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, हमें एक बार फिर से पूछ रहे हैं, पंडित रामा किष्णा, कुछ भी कर सकता है, मैं भी एक बार फिर से कह रहा हूं, गुरुवर, कुछ भी कर सकता है, अर्थात, इस शीत्रिटू में, मात्रे ठोकी में, नदी के शीतर जल में पूर्ण रात्री खड़ा हो सकता है वो भी बिना किसी सहा रहे कि यदि उसकी आविश्यक्ता और विवस्ता अधिक होगी तो अवश्य खड़ा रहेगा पंडित रामाकृष्णा क्या आप इस बात को सिद्ध कर सकते हैं हम गुरुवर के कतन से सहमत है पंडित रामकृष्णा आप अपनी बात सिद्ध करके बताईए अवश्य महाराज आप दस शहस्त्र स्वर्ण मुद्राओं का पुरस्कार घोशित कर दीजिए जिसकी भी आव शमकार्य को अवश्य करेगा अपना अनुमति है आप शरों सब्सकार आप समस्त्र है नगरवासियों सब्सक्राजण इस सीद्र तुमें जो भी नगर नीवासी मत्र एक अब आफ्तर धारान करके, नादी के शीटल जय्में पूर्ण रात्री खड़ा रहेगा, महाराज कृष्न देवराय, उसे दस है तु। स्वन मुत्राओं का पुरस्कार देंगे। सीतल लहर चल रही है कोई मूर्खी होगा जो पूरी रात्री सीतल जल में खड़ा रहेगा ता सहत्र सोन मुद्राओं का पूरसकार है अरे जीवित ही नहीं रहेंगे तो संड मुद्राओं का क्या करेंगी सत्य कह रही हो संभाव ही नहीं है शीतल जलमें एक पहर खड़ा ने रहे सकता, बुरी रहेखा। नहीं-खुपत कुछ? आप गहीं नहीं जाएंगे, रुख जाएंगे! जानवथे जाने को अम्मा को जाने खूत लाइगे! और आम्माहा हमने आप से कहा न आप कहीनही जानेदें के डिखे! अम्माहाँ जाने के लिये इतनी उताली हो रहे हो तो क्या ? जब से राजय की ओर से की गए सुनी है तब से हम्माहाट कर रहे है कि किसी नदी ynगके शीतल जल में जाकर पूरी रात रहे है और दस शहस्त्रे स्वन्द मुद्राओं का पूरस्तार प्राप्त करेंगी। आपात करेंगी, अम्मा, पागल हो गई हो क्या। इतना अच्छा अफसर, कौन हाथ से जाने देता है। अम्मा, बढ़िया है कि अवसर ही हाथ से जाने दो, अन्यथा जान हाथ से चली जाएगी। क्यों अपने प्राण संकट में डालना चाहती हो तुम। ठीप, मुझे कुछ नहीं होगा। उन्हे को अप्शेश भचा क्या है। और तुम्हे कमाने के क्या अवशकता है। मैं हो ना। तू है। इसलिए तो यह सब करना पढ़ रहा है। वृद्धा अवस्था की सुरक्षा के लिए। तीरा क्या भरोसा। तू कभी दरबार से निश्कासित हो जाता है। कभी कारावास में बंद कर दिया जाता है। और कभी दुझे भासी के सुर्दा सुद्रा दीर जाती है। इसलिए मुझे ही कुछ करना होगा। हाँ, जाने तो दश शात्र सुन मुद्ले बहुत कामाईगी। मैं उन्ते कितनी धंतिया लुंदा। कितनी धंतिया लुंदा। बढ़ा घंतिया लेने वाला। शार्दा, एक काम करो। शीतल बरफीला जल स्नान घर में तयार करो। अम्मा अभी इसी समय स्नान करेंगी। ठीक है, अम्मा। नालायक। वो मुझे जीते जिपान अचाता है। अम्मा, नहीं, अम्मा रुको, आजार्द, रुखो, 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 रुखो… अबहा, आजार्द, तुरू, तुरू… अभि तुम्हें स्नान भी नहीं करना और यहां रात-भाहर नदी के स्रीतल जल में ख़डी रोगे तुम। वो भी शरद रही तुम्हें, अम्मा, तुम्हारी बची-कुची हड्डियां भी गल जाएंगी शीतलता के कारण ऐसे बरफ की मूरत बन का घर लोटोगी तुम और फिर दस सहस्त्र मुद्राओं का क्या करोगी, बोलो, बोलो ए बंदू बंदू बंदू